Hey guys, welcome back to Samarth classes. आज हम एनालिसिस करने वाले हैं india on world map कि जो वर्ल्ड में भारत कहाँ एग्जिस्ट करता है, उसका extension कितना है, उसका एरिया कितना है, latitude extension कितना है, longitude extension कितना है, पॉपुलेशन वाइज कौन से नंबर पे है, किन किन देशों के साथ सीमा बनाता है। तो ये जो बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन है वो आज हम कवर करने वाले हैं। ठीक है, चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि जो India है वो कहां पर है। तो देखो, अगर हमने ये वर्ल्ड का मैप लिया या वर्ल्ड का ग्लोब लिया तो देखना ये वाली जो लाइन है, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइंस बनी हुई है, ये वाली जो हॉरिजॉन्टल लाइंस बनी हुई है, इनको हम बोलते हैं अक्षांश या बोलते हैं लैटिट्यूड्स। ठीक है, तो ये वाली लाइनों को हम क्या बोलते हैं? अक्षांश। ठीक है, और ये वाली जो लाइन है, ये वाली जो आपको दिख रही है, ये वर्टिकल्स लाइन जो दिख रही हैं आपको, इनको हम बोलते हैं देशांतर या लॉन्गिट्यूड। और अक्षांश का इंग्लिश वर्ड होता है लैटिट्यूड। ठीक है, यहां तक बात क्लियर है। अब ध्यान से समझते जाना, ये जो अक्षांश है, लेकिन अक्षांश में ये जो जीरो डिग्री वाली लाइन है, ये देखिए, ये जीरो डिग्री वाली लाइन है, ये जीरो के जस्ट नीचे 15.5 की है, ये जीरो के जस्ट ऊपर 15.5 की है, हाँ कि ना। अगर मैं India की बात करूं, सबसे पहले हम India के मैप को थोड़ा हाईलाइट कर देते हैं। यहां पे ये क्या है हमारा, ये India, ये India आपको हाईलाइट दिख रहा है यहां पे प्रॉपर। चलिए, अब India आपको दिख गया तो ये देखना, ये जीरो डिग्री जो अक्षांश वाली लाइन है, ये जो जीरो डिग्री वाली अक्षांश वाली लाइन है, इसके भारत ऊपर है या नीचे है? भारत कहां पर है? इसके ऊपर। तो ध्यान से समझना, ये जो जीरो डिग्री वाली अक्षांश वाली लाइन है या जीरो डिग्री लैटिट्यूड है, ये वर्ल्ड को दो भाग में डिवाइड कर रहा है, ग्लोब को दो भाग में डिवाइड कर रहा है। एक पार्ट तो ये है और दूसरा पार्ट ये है। बोलो किसी को कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो ये जो फर्स्ट वाला पार्ट है इसको हम बोल देते हैं उत्तरी गोलार्ध। क्या बोल देते हैं इसको हम? उत्तरी गोलार्ध। और ये जो सेकंड वाला पार्ट है या जीरो डिग्री अक्षांश के नीचे वाला पार्ट है, इसको हम बोल देते हैं <coughs> दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है, जिसे हम जानते हैं सदर्न हेमिस्फेयर के नाम से, और उत्तरी गोलार्ध को हम जानते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फेयर के नाम से। ये बात क्लियर है। चलिए, अब हम अगर देखें देशांतर को या लॉन्गिट्यूड्स को, तो सेम लॉन्गिट्यूड में भी होगा। ये जो लॉन्गिट्यूड वाली लाइंस हैं, तो इसमें जो जीरो डिग्री वाली लॉन्गिट्यूड है ये वर्ल्ड मैप को सिमिलर दो भागों में डिवाइड कर रही है, एक ये वाला पार्ट और एक ये वाला पार्ट, हाँ कि ना। ये जो है ये इसको हम बोलते हैं पश्चिमी गोलार्ध। क्या बोलते हैं इसको? पश्चिमी गोलार्ध, वेस्टर्न हेमिस्फेयर। और ये जो वाला पार्ट है इसको हम बोलते हैं पूर्वी गोलार्ध या ईस्टर्न हेमिस्फेयर। ये बात क्लियर है? तो आपको अभी तक दो बातें यहां से पता चली कि अक्षांश के अनुसार जो वर्ल्ड डिवाइड होता है वो दो भाग में डिवाइड हुआ। लैटिट्यूड के अकॉर्डिंग वर्ल्ड का मैप है वो दो भागों में डिवाइड हुआ। जो ऊपर वाला पार्ट है उसको हमने बोल दिया क्या? नदर्न हेमिस्फेयर, उत्तरी गोलार्ध, ठीक है। और जो नीचे वाला पार्ट था उसको हमने बोल दिया दक्षिणी गोलार्ध या सदर्न हेमिस्फेयर। फिर बात आई है जो देशांतर है, जो वर्टिकल लाइन से उनको हम बोलते हैं देशांतर। तो देशांतर के अनुसार जो ग्लोब था उसके दो भाग किए हमने। लेफ्ट हैंड साइड वाले को बोला हमने वेस्ट हेमिस्फेयर या वेस्टर्न हेमिस्फेयर, पश्चिमी गोलार्ध। सिमिलर वे में हमने राइट साइड वाले को बोल दिया ईस्ट साइड वाले को पूर्वी गोलार्ध या ईस्टर्न हेमिस्फेयर, हाँ कि ना, ये बात क्लियर है। अब देखिए हमने ये समझ लिया कि उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध, पूर्वी गोलार्ध, पश्चिमी गोलार्ध होता क्या है, ठीक है। अब अगर हम बात करें ये जो जीरो डिग्री अक्षांश है उसका प्रॉपर नाम है, ये जो जीरो डिग्री अक्षांश है, जीरो डिग्री लैटिट्यूड, इसे एक नाम से जाना जाता है, वो नाम है भूमध्य रेखा, इंग्लिश में बोला जाता है इक्वेटर। क्लियर है यहां तक? अगर हम बात करें जीरो डिग्री देशांतर की, जीरो डिग्री देशांतर की या जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड की, तो इसको किस नाम से जाना जाता है? ग्रीनविच लाइन, ग्रीनविच रेखा या प्रधान मध्याह्न रेखा, ठीक है। इंग्लिश वर्ड है इसका प्राइम मेरिडियन लाइन, ठीक है। तो जो जीरो डिग्री देशांतर है ये क्या है? जीरो डिग्री, ठीक है। ये क्या है यहां पे? जीरो डिग्री, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा जीरो डिग्री अक्षांश, ये हो गया हमारा जीरो डिग्री देशांतर। तो ये वाला जो है जीरो डिग्री अक्षांश, इसको हम किस नाम से जानेंगे? इक्वेटर या भूमध्य रेखा, ठीक है। और ये जो जीरो डिग्री देशांतर है, ये वाला जीरो डिग्री देशांतर, ये सब देशांतर तो है ही, ये बात सबको क्लियर है कि जो वर्टिकल लाइंस होती है उसको हम देशांतर बोलते हैं, लेकिन पर्टिकुलर जीरो डिग्री देशांतर को हम प्रधान मध्याह्न रेखा या ग्रीनविच रेखा के नाम से जानते हैं। ये बात क्लियर है। चलिए, तो अगर हम अब India की पोजीशन देखें, ये हमारा India, हाँ कि ना, तो India कहां पर एग्जिस्ट कर रहा है देखो, अक्षांश के हिसाब से नदर्न हेमिस्फेयर में और देशांतर के हिसाब से ईस्टर्न हेमिस्फेयर में। तो भारत उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। भारत कहां पर है? नदर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फेयर में एग्जिस्ट करता है। ये बात सबको क्लियर है। बढ़े आगे, चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में कुछ डेफिनेशंस लिखी हुई है, इन डेफिनेशंस को आप एक बार अभी देख लीजिए, उसके बाद डिटेल एनालिसिस हम आगे आने वाले लेक्चर्स में करेंगे, ठीक है। चलिए, तो लैटिट्यूड क्या होता है? लैटिट्यूड को हम बोलते हैं अक्षांश। तो लैटिट्यूड की डेफिनेशन होती है angular distance of a place north और साउथ ऑफ द इक्वेटर। कि ये जो जीरो डिग्री अक्षांश था, मान लीजिए ये हमने ग्लोब पे एक मार्क कर दी, कर दिए, ये हो गया जीरो डिग्री अक्षांश, ये हो गया जीरो डिग्री देशांतर, और हमारा भारत कहीं यहां एग्जिस्ट कर रहा था, ये क्या था? India था हमारा यहां पे, ठीक है। तो India क्या हमने बोला था कि India उत्तर पूर्वी गोलार्ध में, यही तो बोला था हमने कि India उत्तर पूर्वी गोलार्ध में, ठीक है बात। तो देखना, भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण के ओर किसी स्थान की कोणीय दूरी, ये होगी भूमध्य रेखा। तो भूमध्य रेखा से ऊपर या नीचे किसी स्थान की कोणीय दूरी, इट मींस हॉरिजॉन्टल लाइंस हमेशा क्या है? अक्षांश। आप इतना सा याद कर लीजिए कि जो अक्षांश होता है वो क्या होता है? हॉरिजॉन्टल लाइंस। लैटिट्यूड क्या होता है? हॉरिजॉन्टल लाइंस, ठीक है। अगर हम वर्टिकल लाइंस की बात करें तो वर्टिकल लाइंस जो होती है उनको हम क्या बोलते हैं? देशांतर बोलते हैं। क्या बोलते हैं उनको हम? देशांतर। क्लियर है यहां तक? चलिए, तो अब लॉन्गिट्यूड की बात करें या देशांतर की बात करें तो किसी स्थान की कोणीय दूरी जो प्रधान याम्योत्तर के पूर्व या पश्चिम में होती है देशांतर कहलाती है। The angular distance of a place which is to the east और west of the prime meridian line, it is called longitude. ठीक है, प्रधान मध्याह्न लाइन क्या थी? ये जो हमारा जीरो डिग्री देशांतर था, हमारा जो जीरो डिग्री देशांतर था वो क्या कहलाता है? Prime meridian line. ये हम ऑलरेडी क्लियर कर चुके हैं, एक बार और मैं बता देता हूं आपको। ये जो जीरो डिग्री लाइन थी ये क्या थी? Prime meridian line. इसे दूसरा नाम क्या है? ग्रीनविच रेखा। और ये जो जीरो डिग्री ये जो जीरो डिग्री हमारा क्या था, अक्षांश था, ये जीरो डिग्री अक्षांश था, इसका दूसरा नाम क्या था, भूमध्य रेखा या इक्वेटर। क्लियर है, बढ़े आगे। चलिए, तो ये हमने देखा लैटिट्यूड क्या होता है, लॉन्गिट्यूड क्या होता है, लैटिट्यूडनल extension कितना है, लॉन्गिट्यूडनल extension कितना है, ठीक है। अब बात करते हैं जो स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ India होती है, जो मानक प्रधान मध्याह्न रेखा होती है, वो भारत से कितने देशों से गुजरती है? तो टोटल पांच राज्यों से गुजरती है, माफ कीजिएगा, भारत के पांच राज्यों से गुजरती है। वो कौन-कौन से हैं? यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो भारत का मानक प्रधान मध्याह्न रेखा यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश होकर गुजरता है। टोटल पांच राज्यों से गुजरता है। अब ये चीज क्या है, इसके लिए आपको डिटेल स्टडी करनी पड़ेगी, ये अलग टॉपिक है, लेकिन यहां पे लिखा हुआ है pdf में तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इसकी हम बाद में डिटेल स्टडी करेंगे, एक बार के लिए आप याद रख लीजिए। और इसका जो एंगल होता है वो होता है 82 एंड हाफ डिग्री और ये होता है ईस्ट लॉन्गिट्यूड, ठीक है। क्या होता है, कैसे होता है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे प्रॉपर। क्लियर है ये बात? चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। अब बात करते हैं, हम ये देख चुके हैं ऑलरेडी कि अक्षांश के अनुसार भारत कहां पे एग्जिस्ट करता है, उत्तरी गोलार्ध में, नदर्न हेमिस्फेयर में। तो ये चीज हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। देशांतर के अनुसार भारत कहां पर है, पूर्वी गोलार्ध में, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हमें देखना है कि जो भारत का लॉन्गिट्यूडनल extension है वो कितना है और भारत का latitudinal extension कितना है, ठीक है। तो देखिए ये वाले जो पॉइंट हैं, ये वाले जो पॉइंट हैं, इन्हें बोलते हैं latitudinal extension, ठीक है। तो यहां पे भारत का लैटिट्यूड कितना है और यहां पे भारत का लैटिट्यूड कितना है। तो अगर यहां की बात करूं तो भारत का लैटिट्यूड है 8 degree 4 minute north latitude और यहां पे बात करूं तो यहां पे है 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ लैटिट्यूड, ठीक है। तो अगर आप बात करें कोई आपसे कि India भारत जो है उसका latitudinal extension कितना है, अक्षांशीय विस्तार कितना है, तो आप क्या बताएंगे कि भारत 8 degree 4 minute north latitude उत्तरी अक्षांश से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक विस्तृत है या फैला हुआ है। क्लियर है ये बात? चलिए अब अगर हम बात करें भारत के लॉन्गिट्यूडनल extension की, तो भारत का लॉन्गिट्यूडनल extension कितना है, मतलब ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट कितना है, क्लियर है। तो ये वाला पॉइंट है 68 degree 7 minute east longitude और ये है हमारा <clears throat> ठीक है भाई, यहां पे ये नहीं आएगा, यहां पे ये, ठीक है। तो अपना अगर लॉन्गिट्यूड extension की बात करें तो 68 degree 7 minute east longitude से 97 degree, 97 degree 25 minute east longitude तक भारत का लॉन्गिट्यूडनल extension है। ये बात क्लियर हो गई। अब ध्यान से समझना सर, अगर हम दिशाओं की बात करें तो ये होता है नॉर्थ, ये होता है साउथ, ये होता है ईस्ट और ये होता है वेस्ट। ये होता है उत्तर, ये होता है दक्षिण, ये होता है पूरब और ये होता है पश्चिम। लेकिन सर अगर हम देखें जो आपने हमें लॉन्गिट्यूड और लैंगिट्यूड, latitude का extension बताया, इसमें आपने यहां भी नॉर्थ लगाया, यहां भी नॉर्थ लगाया, यहां भी ईस्ट लगाया, यहां भी ईस्ट लगाया, या तो आपको दिशाओं का ज्ञान नहीं है या आपने गड़बड़ कर दी। तो बच्चों देखना, ध्यान से समझना, अगर हम बात करें भारत की तो मैंने आपको भारत का क्या बताया था कि जो भारत है, देखो ये भारत, ये हमारा भारत है, और ये जो भारत कहां पर एग्जिस्ट कर रहा है, हमेशा उत्तरी साइड। देखो जीरो डिग्री latitude के क्या है, India ऊपर है। Zero degree longitude, zero degree देशांतर के भारत कहां पर है, दाईं तरफ, मतलब पूर्व की तरफ है, ईस्टर्न साइड में है। इसका मतलब ये जो लॉन्गिट्यूड्स होंगे भारत के वो हमेशा ईस्ट वाले ही तो होंगे। सिमिलर वे में जो भारत के लैटिट्यूड्स होंगे या अक्षांश होंगे ये हमेशा क्या दिखाएंगे, नॉर्थ वाले ही तो दिखाएंगे, क्योंकि भारत एग्जिस्ट ही कहां कर रहा है, नॉर्थ साइड में। क्लियर है? इसलिए latitude हमने लिखे नॉर्थ में और हमने longitude किस में लिखे हैं, ईस्ट में। ये बात क्लियर है। बढ़े आगे, चलिए आज के लेक्चर की pdf आपको हमारे telegram group पे मिल जाएगी, तो आप वहां से इसका pdf डाउनलोड कर सकते हैं प्रॉपर। चलिए अब हमने देख लिया भारत का कि latitude कितना है और लॉन्गिट्यूडनल extension कितना है, ये हमने देखा है इन डिग्री, हमने एंगल्स में ही तो देखा ये बात। अब हम बात करें कि लैटिट्यूडनल extension और लॉन्गिट्यूडनल extension डिस्टेंस में कितना है या किलोमीटर वाइज कितना है, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। तो भारत का अक्षांशीय विस्तार तो कितना है, 3214 किलोमीटर का, ठीक है, 3214 किलोमीटर का। और भारत का देशांतरी विस्तार है वो है 2933 किलोमीटर का। तो India's latitudinal expansion is 3214 kilometre, India's longitudinal expansion is 2933 kilometre. अब latitude और longitude expansion से आप क्या समझ पा रहे हैं ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूं। यहां पे देखिए, ये जो डिस्टेंस है हमने देखी थी, ये India के latitude हमने देखे थे, तो ये वाली जो डिस्टेंस है इसे हम बोलते हैं अक्षांशीय विस्तार, अक्षांशीय विस्तार। और ये जो डिस्टेंस है इसको हम बोलते हैं देशांतरीय विस्तार, लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंशन। ये बात क्लियर है। तो भारत का लैटिट्यूडनल एक्सपेंशन ज्यादा है किसके बजाय? लॉन्गिट्यूडनल एक्सपेंशन से। इसका मतलब भारत का अक्षांशीय विस्तार ज्यादा है, भारत का देशांतरीय विस्तार कम है। अब आप ये बात कैसे याद रख पाएंगे? देखिए, अगर हम हैं तो भारत है और भारत है तो हम हैं, ये बात क्लियर है। हमसे ही भारत का निर्माण हुआ है, अगर हम ही नहीं होंगे तो भारत क्या करेगा, किस काम का है भारत, ये बात सबको पता है। तो देखो, भारत की जगह एक बार खुद को खड़ा होके देखो शीशे में, या भारत की जगह खुद को इमेजिन करो, कर लिया तो ये वाली डिस्टेंस ये क्या है, हमारी हाइट ही तो होती है। तो आदमी की हाइट हमेशा क्या होती है, ज्यादा होती है उसकी विड्थ से, हाँ कि ना, ये बात सबको पता है और हम देखते हैं रोजमर्रा की जिंदगी में भी और हम में भी ये नोटिस कर सकते हैं। तो देखो, भारत की हाइट क्या है, ज्यादा है, हमारी भी हाइट क्या होती है, ज्यादा होती है। इसका मतलब आप याद कर पाएंगे कि भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है, ज्यादा, लैटिट्यूडनल एक्सपेंशन कितना है, ज्यादा। बस आपको इतना सा याद रखना है कि एक जगह आता है 32, एक जगह आता है 29, क्योंकि ऑप्शन में हमेशा ऐसा तो मिलेगा नहीं 3214, 3215, 3216 ऐसा तो मिलता नहीं। आप अगर इतनी भी डिजिट याद रख लेंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा। आपसे पूछा कि भारत का लॉन्गिट्यूडनल एक्सपेंशन कितना है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सपेंशन, तो आपके दिमाग में आएगा कि लैटिट्यूड एक्सपेंशन तो ज्यादा होता है, इसका मतलब आपका आंसर कितना हो जाएगा, 29 वाला। क्लियर है? तो आप कैसे भी याद रखें, लेकिन ये याद रखना है आपको कि भारत का लैटिट्यूडनल एक्सपेंशन है 3214 किलोमीटर और भारत का लॉन्गिट्यूडनल एक्सपेंशन है 2933 किलोमीटर। ये बात क्लियर है? बढ़े आगे, चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। चलिए, इसमें हम एक चीज देखना भूल गए, वो देख लीजिए कि जो भारत है उसके एक्सट्रीम पॉइंट क्या-क्या हैं। मतलब भारत के उत्तरी जो भारत है, भारत है उसका उत्तरी गांव कौन सा है, नदर्न पॉइंट कौन सा है, सदर्न पॉइंट कौन सा है, साउथ ईस्ट पॉइंट कौन सा है। ठीक है, तो देखिए जो भारत के, भारत है उसका उत्तरतम पॉइंट है इंदिरा कोल। कौन सा है? इंदिरा कोल। ये कहां पर एग्जिस्ट करता है? तो ये एग्जिस्ट करता है लद्दाख में। ठीक है, अगर भारत का दक्षिणतम हम गांव देखें या सिटी देखें तो वो क्या है? कन्याकुमारी। और ये एग्जिस्ट किस स्टेट में करता है? तमिलनाडु में। ठीक है, इसी प्रकार भारत का पश्चिम, पश्चिमतम हम गांव देखें, वेस्टर्न पार्ट देखें तो most of the western part कौन सा है हमारा? गुहरमोथी, जो कि पड़ता है कच्छ गुजरात में। ठीक है, और भारत का ईस्टर्न पॉइंट देखें हम तो वो है किबिथू गांव, डिस्ट्रिक्ट है अंजाव जिला और स्टेट पड़ता है अरुणाचल प्रदेश। तो आपको ये चारों पॉइंट भी याद होने चाहिए। ठीक है, बढ़े आगे, चलिए नेक्स्ट स्लाइड में हम मूव करते हैं। अब बात करते हैं India के एक्सपेंशन की, कि India area wise कितना फैला हुआ है। क्लियर है? तो देखना, India का अगर एरिया देखें तो India का एरिया है thirty two lakhs eighty seven thousand two hundred and sixty three square kilometre. ठीक है, अगर वर्ल्ड के एरिया से India की तुलना करें तो India का एरिया वर्ल्ड का कितना है? 2.4 परसेंटेज। भारत विश्व के क्षेत्रफल का कितना है? 2.4%। ठीक है, अब भारत की जनगणना जो होती है वो प्रत्येक 10 वर्ष में होती है, ये बात सबको क्लियर है। तो देखिए, ये जो भारत की जनगणना है 2011 की, भारत की जनगणना कब की है? 2011 की। उसके अनुसार जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग डेटा क्या बोलते हैं कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? 121 करोड़, जो कि विश्व की जनसंख्या का कितना है? 17.5 परसेंटेज। कि जो पूरे विश्व में जितनी जनसंख्या निवास करती है उसका 17.5% कहां पर है? भारत में। तो सोचिए भारत कितना बड़ा देश है। अगर पॉपुलेशन वाइज हम बात करें राजस्थान, भारत की, तो भारत का पॉपुलेशन वाइज कौन सा रैंक है? सेकंड रैंक। मतलब सबसे ज्यादा अगर पॉपुलेशन किसी कंट्री में है तो फर्स्ट नंबर पे है चाइना। फर्स्ट नंबर पे कौन है? चाइना। सेकंड नंबर पे है हम हैं India. ठीक है, तो ये होगी पॉपुलेशन वाइज India की बात। अब बात करते हैं हम area wise. अगर क्षेत्रफल के अनुसार देखें या area wise देखें तो भारत का कौन सा स्थान है? सातवां स्थान। क्लियर है ये बात सबको? अब बात करते हैं भाई, फर्स्ट नंबर पे कौन आता है, सेकंड नंबर पे कौन आता है, थर्ड नंबर पे कौन आता है। ये तो पता चल गया कि हमें भारत का सातवां रैंक है। ये भारत की कौन सी रैंक है? सातवीं रैंक है। पहले नंबर पे आता है रूस, उसके बाद आता है कनाडा, उसके बाद आता है यूएसए, संयुक्त राज्य America, United State of America, fourth number पे आता है चीन। ठीक है, तो आपको दो तीन सीक्वेंस याद होने चाहिए इसके कि सबसे पहले आता है हमारा रशिया, उसके बाद आता है कनाडा, उसके बाद आता है यूएसए। एटलीस्ट आपको ये तीन सीक्वेंस तो पता होने चाहिए कि फर्स्ट नंबर पे है हमारा रशिया, सेकंड नंबर पे है कनाडा, थर्ड नंबर पे है यूएसए और सेवंथ नंबर पे कौन है? हम लोग, कौन? India. बोलो हाँ कि ना? ये हम देख रहे हैं किस वाइज, area wise या क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का स्थान कौन सा है? सातवां। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम बात करें देश की तो देश रूस जो है वो पहले नंबर पे एग्जिस्ट करता है। ये बात क्लियर है, बढ़े आगे। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो भारत है उसकी जो बाउंड्री लगती है वो कुछ देशों के साथ लगती है, ठीक है। <coughs> तो वो कौन-कौन से देश हैं जिनके साथ भारत की सीमा लगती है, डायरेक्ट सीमा लगती है? तो टोटल सात देश हैं जिनके साथ भारत की सीमा लगती है, ठीक है। वो कौन-कौन से देश हैं? तो वो देश हैं, एक तो हमारा बांग्लादेश है, ठीक है, एक चीन है, एक पाकिस्तान है, नेपाल है, म्यांमार है, भूटान है और अफगानिस्तान है, ठीक है। अगर बांग्लादेश के साथ जो लाइन लगती है उसकी सबसे ज्यादा लेंथ है कितनी? Four thousand nine hundred and, uh, four thousand ninety six kilometre की लेंथ है। इसका मतलब भारत सबसे ज्यादा जो बाउंड्री फॉर्मेशन करता है, भारत सबसे ज्यादा सीमा बनाता है, वो किस देश के साथ बनाता है? बांग्लादेश के साथ बनाता है। ये बात क्लियर है सबको। अगर हम सेकंड नंबर पे बात करें तो सेकंड नंबर पे भारत चीन के साथ सीमा बनाता है, ठीक है। चीन के साथ सीमा बनाता है भारत, और वो जो बाउंड्री बनती है उस बाउंड्री का नाम क्या है? मैकमोहन लाइन। उस बाउंड्री का नाम क्या है? मैकमोहन लाइन। ये बात सबको क्लियर हो गई यहां पे। चलिए, तो ये बात सबको क्लियर है आगे तक। तो देखना, ये जो भारत बनाता है चीन के साथ उसे बोलते हैं मैकमोहन लाइन। भारत पाकिस्तान के साथ सीमा बनाता है उसको हम बोलते हैं रेड क्लिफ लाइन। और भारत जो अफगानिस्तान के साथ सीमा बनाता है इसको हम बोलते हैं डूरंड लाइन या डूरंड रेखा। तो आपको ये तीनों नाम पता होने चाहिए कि रेड क्लिफ लाइन तो भारत पाकिस्तान के साथ बनाता है, मैकमोहन लाइन भारत चीन के साथ बनाता है, और डूरंड लाइन भारत किसके साथ बनाता है? अफगानिस्तान के साथ। तो ये जो बाउंड्री फॉर्मेशन हो रही है इनके नाम रखे गए, ठीक है। और भारत सबसे ज्यादा सीमा किस देश के साथ बनाता है? तो वो है हमारा बांग्लादेश। भारत कितने देशों के साथ सीमा बनाता है? तो सात देशों के साथ सीमा बनाता है। कौन से हैं? बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान, ठीक है। अगर हम बात करें लेंथ वाइज इनका ऑर्डर क्या रहेगा, तो ये लेंथ वाइज हमने ऑर्डर लिखा हुआ है इसमें ऑलरेडी। देखो ये घट रहा है इनका, मतलब फॉर एग्जांपल पहले नंबर पर आएगा बांग्लादेश, ठीक है, उसके बाद आता है चाइना, उसके बाद आता है पाकिस्तान, उसके बाद आता है नेपाल, उसके बाद आता है म्यांमार, उसके बाद आता है भूटान और उसके बाद आता है अफगानिस्तान। ठीक है, तो आपसे अगर पूछे कि बाउंड्री लेंथ का सीक्वेंस क्या है, या आपको चार ऑप्शन दे दे निम्न में से भारत जिन देशों के साथ सीमा बनाता है उसका सही क्रम होगा, तो आपको ये क्रम भी पता होना चाहिए कि भारत सबसे ज्यादा बांग्लादेश के, उसके बाद चीन, उसके बाद पाकिस्तान, उसके बाद नेपाल, उसके बाद म्यांमार, उसके बाद भूटान और उसके बाद अफगानिस्तान के साथ सीमा बनाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड में हम बात करते हैं कि जो भारत है उसकी सीमा कितनी है। ठीक है, तो देखो यहां तक जो भारत है, एक मिनट, अगर हम देखें ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, और यहां पे हम देखें ये वाला पार्ट, ये क्या बना रहा है हमारी स्थलीय सीमा। स्थलीय सीमा तो पूरी है हमारी, लेकिन ये क्या है, लैंड वाला पार्ट है। ये क्या है, लैंड वाला पार्ट है। ये क्या है, वाटर वाला पार्ट है। ये तो है स्थल और ये क्या है, पानी। हाँ कि ना? तो अगर भारत की टोटल सीमा देखें, लैंड बाउंड्री देखें, चाहे वो वाटर के साथ हो चाहे लैंड टू लैंड कनेक्शन हो, तो वो है टोटल 15,200 किलोमीटर। कितनी है? 15,200 किलोमीटर। ये क्या है, भारत की लैंड बाउंड्री या स्थलीय सीमा। अगर हम बात करें भारत की तटवर्ती सीमा की, जिसमें द्वीप समूह भी सम्मिलित हैं, India coastal boundary which includes islands, तो वो है हमारी 7,516 किलोमीटर की अप्रोक्स। क्लियर है? तो देखना इसका मतलब क्या है, इससे आप क्या समझ रहे हैं, ये जो मैंने लास्ट लाइन लिख रखी है कि भारत की तटवर्ती सीमा, India coastal border which includes island, तो ये जो बाउंड्री है, ये वाली जो बाउंड्री है जिसमें क्या है, कोस्टल बाउंड्री, भारत की सीमा कहां से लग रही है, तटों से लग रही है। तो और यहां पे कई कुछ द्वीप समूह भी आते हैं, आइलैंड्स भी आते हैं, तो इनकी टोटल बाउंड्री है 7,516 किलोमीटर। और अगर टोटल भारत की लैंड बाउंड्री की हम बात करें तो टोटल भारत की लैंड बाउंड्री कितनी है, 15,200 किलोमीटर। ये बात क्लियर है। अब इसमें एक टर्मिनोलॉजी आई कि भाई आइलैंड किसको बोलते हैं, द्वीप समूह किसको बोलते हैं। तो आइलैंड कुछ नहीं होता, सिंपल एक चीज होती है कि जो हमारा पानी वाला पार्ट होता है या महासागरीय पार्ट होता है, उसमें कुछ लैंड का पार्ट ऊपर उठा हुआ होता है। अगर कोई महासागर है मान लीजिए, उसमें कुछ ऊपर उठा हुआ भाग है तो वहां पे पानी नहीं होगा, तो वहां पे क्या है, वो वाले एरिया को हम बोलते थे द्वीप समूह, ऐसा एरिया जो चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है। ठीक है, ये हो गया हमारा आइलैंड वाला पार्ट। क्लियर है यहां तक? चलिए तो ये रहा हमारा बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन आज हमने देखी India के बारे में कि India का जो लैटिट्यूडनल extension कितना है, India का लॉन्गिट्यूडनल extension कितना है, ठीक है, India का एरिया कितना है, पॉपुलेशन वाइज India का कौन सा रैंक है। आपको ये वाली जो pdf है, ये जो मैंने क्लास ली है, इसकी pdf हमारे telegram group पे आपको अवेलेबल करा दी जाएगी, ठीक है। आप हमारे Samarth Classes Online को यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है, वीडियोज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। यूट्यूब, telegram और Instagram का हमारा जो आईडी है, यूज़र आईडी, वो है Samarth Classes Online। आप यहाँ पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। अगर Facebook की बात करें तो Facebook का है समर्थ क्लासेज जेपी, ठीक है। WhatsApp पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं हमें और आप हमें किसी भी क्वेरी होने पे आपके मेल कर सकते हैं। तो ये रहा आज का हमारा लेक्चर। I hope आपको ये पूरा लेक्चर मेरा पसंद आया होगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए, सरकार की गाइडलाइंस को फॉलो करिए और वैक्सीन अगर आपके वहां उपलब्ध है तो जरूर लगवाइए, ठीक है। चलिए आज का सेशन यहीं खत्म करते हैं। Bye bye, take care.